जर्या थाना छेतर के कतरास मोड वाइन सौप के समिप चाय दुकान में बिती राज चोरों ने दुकान के लोहे का ग्रिल गेट का ताला तोड़कर तीन हजार नगेद समेट दुकान के कई सामान चोरी कर लिया पिडित दुकानदार मुकेस पाठक ने बताया कि हर रोज की तरह सौमवार की रात आट बजे दुकान बंद कर घर चले गए थे मंगलवार की सुबह दुकान के बगल में रहरे पडोसी ने फोन करके जानकारी दिया क्यापके दुकान का टाला टूटा हुआ है जिसके बाद मैं दुकान पहुंचा तो देखा मेरा ग्रिल गेट का टाला टूटा हुआ है और सारा सामान भिख्रा हुआ है जिसके बाद मैंने देखा कि दुकान के गल्ले से 3,000 नगत रूपए और दुकान के सामान गाया दुकान संचालक मुकेस पाठक ने बताया कि करीब 20,000 के संपत की चोरी हुई है पेडित ने इसके लिखत सिकाय जरिया थाना में की है फिलाल जरिया पुलिस जाच परताल में जुटी हुई है कि छोरी को अनजामत है इसके सिकायत आपने के है यह स्थानिय पुलिस को इसकी शिजार्य आप लोकान लोग आए उसके सीखायत आपने की है पुलिस्धानी यहां कितने बच दुकान खोले तो देखा आपको क्या सी घटना होगी तो इन थो ती बज़े का स्पस में नंब कुलता है तो एक ने फोन किया कि आज रहे तुमारा एस जाना लग खुला वह चोट चल गयता है वाचानक तामाइश्टी दो बजे के लिए तो तुमार के लिए नहीं ताला के लिए ताला लॉट ताला तो आपको पून किया यह बिति रात की घटना है विति रात की घटना है क्या नाम हूँ आपका क्या करेंगे अब आप थाना में दों थाना से उचित करवाई करें चेक्ट